हेलो दोस्तों मेरा नाम सोनु पवार है फ्रीद अबास से बात कर रहा हूं हरियाना से हम पाउच पैकिंग मशीने बनाते हैं और मशीने बनाने के बाद में जब वो केस्टुमर के पास में जाती है तो उन मशीनों में कुछ प्रोलम सैसी आती है जिसकारण से कभी कभी कोई नहीं कर्वार है जादो तर जो हमें मशीने पावडर मां आती है वह तुम से ओल्ट रॉडरम के जाएसे कि अब का स्वाइस हो गें बेशन हो गया आटा हो गया अनिव हो South about a पाउडर फॉर्म जो भी रहेगा प्रोडेक्ट तो उसमें जाद तर प्रोड़म आती है उसमें भी प्रोड़म वहां पर आती है जहां पर हमारा जो ड्रोपिंग सिस्टम जहां पर है तो ड्रोपिंग सिस्टम जहां पर हमारा है जहां पर हमारा प्रोडेक्ट ड्रोप होता ह तो वहां पे कभी-कभी हमारा जो पाउडर है वो हमारा च्पक जाता है जिस कारण से कहें कि weight में problem आती है weight variation आता है विवज़न में कम जादा की सिकायत आती है तो उसके लिए हमने वहां पे एक system लगाते हैं अब हम जो कि यह vibrator है के 10 जी के 10 vibrator है और इसका यूज कैसे होता है मैं आपको बताता हूं इसमें आपके दो point दीख रहे होंगे आपको कि यहाँ पे आपका यह input है और यहाँ पर फिल्टर लगता है जो जो connector है वो यह है वो हमारा यहाँ पर ऐसे लग जाता है यह हमारा यहाँ पर यह टाइट हो गया है और यह हमारा जो फिल्टर है हमारा फिल्टर है जो यहाँ पर लगता है यह हमारा फिल्टर लग जा कि यह इस तरीके से हमारा लगके कंप्लीट हो गया अभी इसका यूज कैसे होगा यह कैसे आपका वाइब्रेशन करेगा इसका भी मैं आपको बताता हूँ इसके लिए कंप्रेशर की जो एर होती है उसका जो पाइप होता है वह इन्पुट वाला वह हमारा इसमें लग जाएगा इस तरीके से लग जाएगा और उसके बाद में वहां से हम एर खोलेंगे तो यह वाइब्रेशन करने लगेगा अभी हम आपको एर खोल के दिखाते हैं कि अब भी हमने इसमें चालू कर दिये अभी हम एर आपको डाल के दिखाएंगे तो यह इसकी बहुत ज़्यादा वाइप्रेशन है यह देखो कि एर को बंद कर देंगे तो हमारा यह शॉप हो जाएगा तो इसको आपको यूज वहां करना है जहां पर हमारा जो प्रोडेक्ट जहां पर ड्रोफ होता है तो जहां पर ड्रोफ होता है तो इसको वहां पर सैट करना है फिटिंग करनी है इसको अच्छी तरह से जिस से कि आपकी जो product छुपकने की जो शिकायत है तो उसको clean कर देगा साथ के साथ और जो आपका wheat bearation है वो आपका बिल्कुल खतम हो जाएगा जिस से कि आपका वजन जो कम ज़ादा है वो बिल्कुल खतम हो जाएगा धन्यवाद वीडियो अच्छे लगी